दोस्तों, आज की वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं कि अगर आप भी अपने फ़ोन में ऐसा चाहते हैं कि जब आपका स्क्रीन लॉक लगा रहे और उस टाइम पे जब भी आप उसको ऑन करें तो हर बार आपका wallpaper ऑटोमेटिक चेंज हो जाए, तो इस सेटिंग को आप यहाँ पे किस तरह से सेट कर सकते हैं, उसी का प्रोसेस आज के वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ। चलिए थोड़ा सा मैं आपको समझा देता हूँ, जैसे कि मैं अपना यहाँ पे लॉक लगा देता हूँ। अब जैसे ही मैं अपने Lock Screen वाले बटन को ऑन करता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक wallpaper देखने को मिल रहा है आपको, ये देख सकते हैं ऑटोमेटिक चेंज हो चुका है। अब दोबारा से मैं इसको ऑफ करके ऑन करूँगा तो फिर से यहाँ पे wallpaper दूसरा चेंज हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये wallpaper दूसरा चेंज हो चुका है। अगेन मैं इसको ओपन करूंगा तो कोई और wallpaper आ जाएगा। तो इसी तरह का फीचर अगर आप भी अपने फ़ोन में एनेबल करना चाहते हैं जिससे कि आपकी भी Lock Screen पर ऑटोमेटिक यहाँ पे wallpaper चेंज होते रहें, तो इसको किस तरह से करेंगे उसी का प्रोसेस आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ। तो अगर आप भी इसके बारे में डिटेल से जानना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर आखिर तक पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले सब वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या है कि आप जिस कंपनी का भी फ़ोन यूज करते हैं आपको सिंपली अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। अब मोबाइल की सेटिंग को ओपन करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है Lock Screen का। अगर आपके फ़ोन में आपको इस तरह से सर्च करने पे नहीं मिल रहा है तो ऊपर या नीचे आपको सर्च बार मिल जाएगी, इस पे जाएंगे और यहाँ पे आपको Lock Screen लिख के सर्च कर देना है तो आपको ये ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट नंबर पर ही मिल रहा है। इस तरह से आपको Lock Screen में यहाँ से चले जाना है। अब Lock Screen को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको स्लीप की सेटिंग मिल जाती है, राइस टू वॉक वगैरह काफ़ी तरह की सेटिंग मिलती है। तो अगर आप एम आई या रेडमी का फ़ोन यूज करते हैं तो आपको ग्लांस फॉर एम आई का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप किसी और कंपनी का फ़ोन यूज करते हैं तो यहाँ पे उस कंपनी के नाम से कोई फीचर आपको यहाँ पे इस तरह से देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली इसको ओपन करना है। इसको ओपन करने के बाद सबसे पहले तो आपके में ये इस तरह से टर्न ऑफ होगा, जैसे कि चलिए मैं आपको करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे यह टर्न ऑफ हो चुका है। इस तरह से आपको टर्न ऑफ मिलेगा तो आपको सबसे पहले इसको ऑन करना है। जैसे आप इसको ऑन करेंगे तो वैसे तो ये ऑटोमेटिक वर्क करना स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन अगर आप यहाँ से चाहें तो इमेज की कैटेगरी भी सिलेक्ट कर सकते हैं कि किस किस टाइप की, किस किस कैटेगरी की इमेज या wallpaper आपको दिखने चाहिए। तो यहाँ से आप कैटेगरी पे सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं फूड एंड हेल्थ का ऑप्शन मिल जाता है, होम लिविंग का है, लाइव गेम स्ट्रीम का है, टैलेंट का है। यहाँ पर आपको जो भी अच्छा लगता है आपका जहाँ पे इंटरेस्ट है उसको आप यहाँ से इस तरह से फॉलो कर लीजिए। तो उससे क्या होगा दोस्तों कि जो जो आप यहाँ से फॉलो करेंगे सिर्फ उसी कैटेगरी के wallpaper आपके यहाँ पे ऑटोमेटिक देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इनको यहाँ पे फॉलो किया हुआ, तकरीबन सभी को मैंने फॉलो किया हुआ है। आप यहाँ से जिस जिसको रखना चाहते हैं उसको फॉलो करें, बाकी को अनफॉलो कर दें। बस इतना सा काम आपको करना है। फिर ऑटोमेटिक जैसे आप अपनी Lock Screen को यहाँ से ऑफ करेंगे और बटन दबाएंगे, हर बार आपको एक नया wallpaper यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये तो हो गया डिफॉल्ट जो ऑनलाइन आपके wallpaper चेंज होंगे। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपकी गैलरी में जो wallpaper है वो यहाँ पे बार बार चेंज होना चाहिए, यानी कि ऑनलाइन wallpaper आप नहीं चाहते, आपके डिफॉल्ट वाले चाहते हैं जो आपने सेव कर रखे हैं, तो गैलरी पे जाइए।
यहाँ से आपको उस, उस फोटो को सिलेक्ट कर लेना है जिस, जिस फोटो को आप यहाँ पे चाहते हैं, तो उसको यहाँ से लॉन्ग प्रेस करके सिलेक्ट करते जाइए, ओके कर दीजिए, तो फिर आपके वही फोटो यहाँ पे वन बाई वन करके चेंज होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो इस तरह से दोस्तों आप भी अपनी Lock Screen पर बार बार यहाँ पे wallpaper change होने वाले फीचर को अगर एनेबल करना चाहते हैं तो, तो इस प्रोसेस को फॉलो करके आप बहुत आसानी से इसको एनेबल कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर आपने तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले सब वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।